आप देख रहे हैं हिंग 24 टीवी खबर पलपल की गाजियाबाद के पेसिफिक मॉल में इस थे चुन्मुन सोरूम से एक ग्राहक का वॉलेट चोरी मामलाद दिल्ली से सटे गाजियाबाद के पेसिफिक मॉल इस थे चुन्मुन सोरूम का है यह घटना विजय दस्मी के दिन की है कपड़े खरीदने के लिए पेसिफिक मॉल के चुन्मन सोरूम में पीडित गए थे ग्राहकों को सोरूम के अंदर शिकरेटी के नाम पर बाहर बैग लगेज रखने होते हैं वही पेडित रवी कुमार का कहना है कि उनके बैग में रखे हुए वालेट में पच्चास हजार की चुरी हुई है जब ग्राहक रवी ने सोरूम मैनेजर से इसकी सिकायत की और CCTV फुटेज दिखाने को कहा तो मैनेजर ने साप साप मना कर दिया पेडित रवी कुमार का कहना है कि थाना लिंक रोड के कौसांबी छेतर पुलिस चौकी ओपनेरिचक मुकेश कुमार ने उनकी कोई मदद नहीं की और पेडित के साथ अमानवी ब्योहार भी किया जिससे त्रस्त होकर मजभूरी में पेडित को गाजियाबाद वरिष्ट पुलिस अधिचक और DM कार्याले में जाकर सिकायत करनी पड़ी आस्वासन मिला है कि उनकी पूरी मदद की जाएगी वहीं दूसरी तरफ पेडित का कहना है कि उनकी कोई मदद नहीं की जा रही है अब देखना यह है कि पेडित रवी कुमार को कब तक न्याय मिलता है देखिये गाजियाबाद से राहूल वसिष्ट की रिपोर्ट मेरा नम रवी कुमार है मैं ए-92 रामपुरी में रहता हूँ क्या मामलात हुआ अपके साथ सब्सक्राइबाद साम के टाइम में गया था कपड़े खरने के लिए पैसपिक मॉल में चुनमुन सोरूम है कपड़ों का वहां पे मेरा बैग जब दस्ती रख लिया गया कि आपको बैग समिट करना पड़ेगा और उसमें मेरा वालेट था पचास अजार उसमें नगत रासी थी और जब मैं शॉपिंग करके आता हूं तो मैं बटवा की तलासकर तो बैग में थ जाई सिखा दिया जया थाकि हम सो पकठा होजये कि हमारा बैग से कोई छिड़कानी नहीं हूए वहां के मैंचर कहता हम आपको नहीं दिखाएंगे मैंनेंजर को? मैनेजर को नम मुझे याद नहीं रहा हूं, मुझे नाम नहीं पता हूं मगर जो भी है मैं सात्व आमान भी है बैवार कया गया मैं बगल में चौकी सहाप के पास गया था मुकेस, SI मुकेस, कुमार जी है वो गए और उन्होंने भी कारवाही नहीं किया और उल्टा मुझे डांटे करके मुझे वहां से बेज देगे सर हमने SSP साब को मैंने लेटर लिखा है और मैंने कल में DM साब को भी लेटर लिखा है सर कोई कारवाई नहीं हो रही बस महम बहुत परिसान है जब भी हम जाते हूं उल्टा हमें डांट करके हमें बगा दिया जाते कि आप जाओ को करना है तो आप केस करूं क्यों बोलता है यह ऐसा है मुकी साब कहते हैं हमें